दोस्तों, अगर आपके घर, खेत, गार्डन में खुदाई हुई और इतनी सारी तलवारें निकल गईं तो आपके मन में पहला विचार क्या आएगा?
जब भी हमें कोई तलवार दिखाई देती है, खास करके प्राचीन तलवार, तो रोम रोम खड़े हो जाते हैं और मन में एक जिज्ञासा पैदा हो जाती है उस तलवार को छूने की, देखने की, उठाने की और यह जानने की कि वो कितनी भारी और कितनी धारदार है। यह तलवारों का जगीरा एक खेत में मिला है खुदाई में। जी हाँ, आप देख सकते हैं यह तलवारें, बहुत सारी तलवारें और अन्य हथियार हैं। यह एक खेत में मिले हैं। आपको बता दें, 6 नवंबर दिन बुधवार 2024 Shahjahanpur के निगोही क्षेत्र के टकिया तिवारी गांव में ये खेत में खुदाई के और जुताई के दौरान पुरानी तलवारें, बंदूकों की नालों और अन्य हथियारों का जखीरा मिल गया। हथियारों में भले ही जंग लगी हुई है, लेकिन ये गवाही दे रही हैं अपनी प्राचीनता की। आपको बता दें, जानकारों का मानना है कि हथियार 150 से 200 साल पुराने हो सकते हैं। पुलिस और तहसील की टीम ने मौके का जायजा किया और वहां पर मुआयना करने के बाद उन्होंने यह पाया कि यह एक प्राचीन खजाना है। मीडिया सूत्रों से मिली जानकारी और वीडियो में आई इस खबर के बाद टकिया तिवारी गांव के बाबू राम के अनुसार बुधवार को जब वह 11 बजे अपने खेत में जुताई कर रहे थे, तभी एक जगह किसी ठोस वस्तु के अटक जाने का आभास हुआ। ऐसे में खेत में जमींदोज तलवारें नजर आ गईं। थोड़ा सा खोदा गया तो अन्य हथियार भी मिले। उन्हें निकालकर आगे की जुताई तो शुरू कर दी गई, लेकिन यह खबर आग की तरह फैल गई और फावड़े से खुदाई की गई तो 20 तलवारें, 10 सिंगल बैरल बंदूकों की नली, एक दो नाली बंदूक और एक बर्छी और दो तमंचे जैसे हथियार मिल गए। ऐसे में आनन फानन में यह खबर आग की तरह फैल गई और खेत की जुताई तो चलती रही, लेकिन अन्य अधिकारी और पुलिस मौके पर पहुंच गई। ऐसे में खेत के मालिक ने बताया कि 2011 में उन्होंने यह खेत गांव के ही एक परिवार से खरीदा था। पहले यहां एक ऊंचा टीला जैसा था। इसी वर्ष जून में 2 फुट मिट्टी निकालकर भराव की गई और भराव करने के बाद यहां खेत खाली हो गया। गेहूं बोने के इरादे से बुधवार को जुताई की जा रही थी। ऐसे में कुछ अटक जाने का आभास हुआ और थोड़ा सा खोदा गया तो आंखें दंग रह गईं। अब आपको मिले इस प्राचीन असले के बारे में बता दें तो जानकारों के मुताबिक इन तलवारों में चांदी की मूठ लगी हुई है, वहीं बंदूकों में सिर्फ नाल है, लकड़ी का हिस्सा तो दीमक खा गया है। ऐसे में जानकार और पुरातत्व विभाग को यह पता लगाना होगा कि ये हथियार कब के हैं और किस जमाने के हैं। हालांकि ये देखने से और जांच करने से 150 से 200 साल पुराने मालूम पड़ते हैं। हालांकि यहाँ बंदूकें और तमंचे भी मिले हैं। ऐसे में यह आशंका लगाई जा सकती है कि भारत में बंदूकों का प्रयोग 16वीं सदी से प्रारंभ हुआ था, तो ये 16वीं सदी या उसके बाद के हो सकते हैं। ऐसे में 200 साल के आसपास के पुराने ये हो सकते हैं। हालांकि इस क्षेत्र के लिए यह कोई नई बात नहीं है। आपको बता दें, इस क्षेत्र में अन्य जगह पर भी खुदाई में बंदूकें और तलवारें मिली थीं। यहां तक कि इस क्षेत्र में हड़प्पा कालीन अस्त्र शस्त्र भी मिल चुके हैं। हालांकि यह अठारह सौ सत्तावन की आज़ादी की लड़ाई के आसपास के हथियार हो सकते हैं या उससे संबंधित हथियार भी हो सकते हैं।
अब यह आशंका जताई जा रही है कि अठारह की आज़ादी की क्रांति के लिए क्रांतिकारियों ने यह हथियार दफनाए होंगे। आपका क्या विचार है?
दोस्तों, मैं जब भी किसी म्यूजियम जाता हूं या किसी किले में घूमने जाता हूं तो सबसे पहले तलवारों को देखता हूं, तलवारों को छू कर देखता हूं, कोशिश करता हूं कि उन्हें एक बार पकड़ कर देखूं, क्योंकि ना जाने उन तलवारों ने कितने योद्धाओं के हाथों की शोभा बढ़ाई होगी और कितने युद्ध देखे होंगे। आपका क्या विचार है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते हुए ज़रूर जाना।